है कि expectations और अटैचमेंट ये बहुत बड़ी चीज़ है जो लोगों को कहीं ना कहीं स्ट्रेस देती है।
राइट.
Thank God, God's grace, hundred percent successful है सारे केसेस जो मैंने डील किए हैं। My mother got hit with cancer, I have seen her dying every day. Third eye जो शंकर भगवान की भी होती है, वो तीसरी आँख खुल जाती है, तो वो तीसरी आँख छः से सोलह साल के बीच में ही एक्टिवेट हो सकती है। दर्द सिर्फ और सिर्फ हम अपने आप को दे सकते हैं, कोई हमें दर्द नहीं दे सकता।
You mean to say this all are mentality, आप अपने मेंटल को कैसे सेट करते हो?
यस, बच्चे सुसाइड कर रहे हैं, अच्छे मार्क्स नहीं आए पेरेंट्स के डर से। पेरेंट्स की हालत खराब है कि बच्चे को अच्छे मार्क्स नहीं आए। क्या मार्क्स इतने इंपॉर्टेंट थे?
Welcome to the show KuchAnkahiBaatein, जहां पर हमारे गेस्ट अपने दिल की बात बहुत ही सुकून और शांति के साथ में करते हैं। हम सबकी लाइफ में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स हैं। किसी की लाइफ में डिप्रेशंस हैं, किसी की लाइफ में स्ट्रेस बहुत है, कोई फैमिली से खुश नहीं है, कोई पेरेंट्स से खुश नहीं है, कोई बच्चों से खुश नहीं है। कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रॉब्लम तो है लाइफ में। इन सब प्रॉब्लम से बाहर कैसे निकला जाए, या ये सब प्रॉब्लम के साथ में भी लाइफ में खुश कैसे रहा जाए, ये सब बातें करेंगे आज की हमारी गेस्ट के साथ में। आज की हमारी गेस्ट हैं coach and counsellor Manisha Thakkar. तो ज़्यादा कुछ बात न करते हुए सीधे चलते हैं हम अपने शो पर, जहां पर हम बात करेंगे Manisha Thakkar के साथ। Welcome to the show KuchAnkahiBaatein. Manisha ma'am, आज आपके साथ बहुत सारी बातें करनी है, स्पेशली mental peace को लेके, स्ट्रेस को लेके, डिप्रेशंस को लेके। आजकल लोगों को जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है वो है डिप्रेशंस का और mental peace का। शांति है ही नहीं। तो ये डिप्रेशंस और जो mental peace है, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए क्या करना चाहिए?
वेल, सो depression और mental peace का पहले तो रीज़न पता चले कि what is the reason, because हर इंसान के depression और स्ट्रेस के पीछे अलग-अलग रीज़न है, लेकिन जो main reason, the root cause that I am seeing, जितने भी केसेस मेरे पास आते हैं और मैं जितने भी लोगों को मिलती हूँ, वहाँ पे मुझे ऐसे पता चलता है कि expectations और अटैचमेंट ये बहुत बड़ी चीज़ है जो लोगों को कहीं ना कहीं स्ट्रेस देती है।
राइट.
लोग खुद से भी बहुत, खुद से भी बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट करते हैं, दूसरों से भी बहुत ही ज़्यादा एक्सपेक्ट करते हैं, प्लस they are attached.
सो, दो चीज़ें होती है, एक होती है लव और एक होता है अटैचमेंट। जहाँ पर प्यार है वहाँ पर बहुत सुकून है,
राइट
वहाँ पर इतनी तकलीफ़ नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि हर जगह पर अटैचमेंट बहुत ही ज़्यादा है, पजेशन बहुत ही ज़्यादा है, चाहे वो चीज़ें हो या रिश्ते हो। <clears throat> अपनी गाड़ी से अटैचमेंट होना, अपने फैमिली से अटैचमेंट होना, अपने गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड या हस्बैंड या वाइफ से बहुत ज़्यादा अटैचमेंट होना, ये ही सबसे बड़ा दुख का कारण है। इनफैक्ट बच्चों से भी बहुत ज़्यादा अटैचमेंट होना और रिजल्ट से भी बहुत ज़्यादा अटैचमेंट होता है लोगों को कि बस इतने मार्क्स आने चाहिए, ऐसे हैंडराइटिंग्स होने चाहिए, ऐसे इंसान बिहेव करना चाहिए, वो इंसान को मुझे इतना देना चाहिए, इतना टाइम चाहिए मुझे, इतना पैसा चाहिए मुझे। जहाँ पर वो चाहत है, जहाँ पर वो एक्सपेक्टेशंस और अटैचमेंट है, वहाँ पर इश्यूज शुरू हो जाते हैं।
राइट right you mean to say expectations होने की वजह से जब एक्सपेक्टेशंस पूरी नहीं होती है तो दर्द होता है या डिप्रेशंस या स्ट्रेस की प्रॉब्लम्स होती हैं। बट हम रोबोट तो नहीं है, एज अ human नेचर है हमारा, तो human नेचर में एक्सपेक्टेशंस होना और अटैचमेंट होना ये बहुत नॉर्मल है। तो ये एक्सपेक्टेशंस और अटैचमेंट ना हो, फिर इसके लिए क्या करें?
ओके, सो उसके लिए सबसे पहले समझदारी से काम लेना है, राइट right? Expectations हम रख सकते हैं, लेकिन उसके पीछे पेन नहीं होना चाहिए अगर वो चीज़ ना मिले तो। प्लस इंसान से तो कभी भी एक्सपेक्टेशन मत ही रखो। जैसे हम बोलते हैं इवॉल्व, या हम इवॉल्व हो सकते हैं या हम डीके हो सकते हैं। Either a person can evolve और अ person can decay.
Right
धीरे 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 स्ट्रेस हमें खा लेगा, या फिर हम इवॉल्व हो जाएंगे, यानी कि संसार में रह के दीक्षा लेना, इतना सुकून में रहना। ऐसा नहीं मैं बोल रही हूँ कि हम सौ करोड़ के बारे में नहीं सोचें, हम हासिल करने के बारे में नहीं सोचें, लेकिन वो जर्नी से हमें प्यार होना चाहिए। लोग वो जर्नी में बहुत ही स्ट्रेस्ड होते हैं कि हाँ मुझे ये चाहिए, मुझे ये नहीं मिल रहा है, ये नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है। वो पेन में ही जीते हैं और जिस दिन वो मिल भी जाता है तभी वो बॉडी साथ नहीं देता है वो एंजॉय करने के लिए।
राइट
जर्नी ही बहुत ही पेन, बहुत पेनफुल हो जाती है। और अटैचमेंट तो हमें समझदारी से ही छोड़ना चाहिए, because there are two things, one is love. प्यार हमेशा देना समझता है, यानी कि मुझे देना है, सामने वाला जो भी मेरा रिश्ता है मैं चाहती हूँ कि वो इंसान खुश रहे, उसका, उसके, उसको जो चाहिए वो मैं जितना हो सके उतना दूँ। So I always tell my family members, सभी लोगों को, दैट मुझे कहाँ पे बेटर बनना है। I tell my dad कि मुझे कहाँ पे बेटर डॉटर बनना है। I tell my brother कि मैं और बेटर सिस्टर कैसे बन सकती हूँ।
right.
I tell my husband मैं और बेटर वाइफ कैसे बन सकती हूँ, क्योंकि मेरी जो भावना है वो देने की है। And that is the reason which keeps me happy all the time.
धीरे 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 मतलब छोटी छोटी एक्साइटमेंट दूसरों के लिए क्रिएट करना, दैट इज़ लव. अगर हमें ये ऐसे फील होगा कि इसने मेरे साथ ऐसे क्यों किया, उसने मेरे साथ ऐसे क्यों कहा, उसने मुझे ऐसे क्यों बोला,
राइट right, मतलब सामने वाला क्या बोल रहा है उसके बारे में हमें सोचना ही नहीं है।
एग्जैक्टली. और उसका एक सीक्रेट है कि क्यों नहीं सोचना है, राइट? अभी लोग बोलेंगे कि नॉर्मल है, human नेचर है, ये थॉट तो आना ही है कि उसने मेरे साथ ऐसे क्यों किया।
हाँ, मैं नेक्स्ट आपको यही पूछने वाला था कि as a common man it is very difficult कि ये नहीं सोचना है। हम कितना भी करें, अगर हम किसी को टाइम दे रहे हैं या हम किसी से प्यार कर रहे हैं तो हमारा एक एक्सपेक्टेशन तो रहता ही है कि हमें ये मिलना चाहिए। तो ये इस चीज़ को स्टॉप कैसे करें?
करेक्ट, यस। तो ये समझना है हमें कि every person has a animal in themself. हर इंसान में एक एनिमल का बीइंग होता है। तो हमें पहले ये चेक करना है कि what animal I am in, मैं मैं कौन सा एनिमल हूँ और मेरे सामने जो फैमिली मेम्बर्स है हु आर दे. मतलब अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि लायन पैरट की तरह बात करे तो वो नहीं हो सकता।
तो नहीं करेगा, तो नहीं हो सकता,
अगर डॉग पैरट की तरह बात करे या पीकॉक की तरह बिहेव करे तो नहीं हो सकता है।
तो वो पॉसिबिलिटीज़ नहीं है। राइट
सो, जो इंसान डॉग है वो डॉग की तरह ही वो चिल्लम चिल्ली करेगा, वो स्क्रीम शाउट करेगा जब तक उसे समझ में नहीं आए कि भाई उसको खुद को चेंज होना है। जो इंसान लायन है जो डोमिनेट कर रहा है उसे उससे जब तक समझ में नहीं आता है तब तक he will also keep dominating. Now I can not be sad कि ये डॉग ने बार्क क्यों किया, लायन ने रोर क्यों किया, ये पिग ने पूरी चीज़ें गंदी क्यों रखी। मेरा बीइंग क्या है? I am a dove जो हमेशा शांति में जीता है। I am a parrot, सामने वाला कोई कितना भी खराब बोले मैं मीठा ही बोलूँ तो I choose to be a parrot. सामने वाला डॉग है उसका मतलब ये नहीं कि मैं भी डॉग बन जाऊँ या मैं रोती बैठूँ।
right
So you have to understand that everyone is different and everyone is not going to behave the way you want. आपको जैसे चाहिए वैसे बिहेव करने ही वाले नहीं है।
राइट
सो, ये अगर हमने समझ लिया कि मैंने जो सोचा वो नहीं होने वाला है, वैसे ही वो सामने वाला बिहेव नहीं करने वाला है, तो आप कभी दुखी नहीं रहोगे। बिकॉज सामने वाला कभी कैसे भी उसके मूड के हिसाब से बिहेव करेगा, परिस्थिति के हिसाब से बिहेव करेगा, उसके खुद के बीइंग के हिसाब से, उसके खुद के नेचर के हिसाब से वो बिहेव करेगा। आप कैसे हो वो हिसाब से वो बिहेव नहीं करेगा।
राइट बट इसमें दो क्वेश्चंस आते हैं। एक ये है कि कहना ये सब बहुत आसान है लेकिन करना बहुत मुश्किल है, नंबर वन। नंबर सेकंड, लोग बोलते हैं यार हम भगवान तो नहीं है जो इतना माफ़ कर दे या इतना सेक्रीफाइस कर दे। तो ऐसे लोगों के लिए इस सिचुएशन से बाहर निकलना कैसे पॉसिबल है?
ऐसे लोगों को ये समझना बहुत ज़रूरी है कि दूसरों को सज़ा देने के लिए माफ़ी नहीं देनी है, खुद के मन की शांति के लिए हमें किसी को माफ़ करना है। Because how much do you choose to suffer, और कितना परेशान होना है और कितना दुखी होना है। यहाँ पे जितने भी लोग हमें सुन रहे हैं, शायद कोई 20 साल का है, कोई 30 साल का है, कोई 40 साल का है, कोई 50 साल का है, और 50 साल के सफरिंग के बाद भी अगर नहीं समझना है खुद के mental peace के लिए, Then they will have to suffer.
हम्म। So overall अगर मैं समरी में समझूँ तो ये है कि अगर हमारी लाइफ में कुछ problems या स्ट्रेस या डिप्रेशंस हैं तो उसका सबसे बड़ा रीज़न हम खुद ही हैं, राइट?
100%.
मतलब हम जो दूसरों को दोष देते हैं कि उसने मेरे साथ ऐसा किया, इसने मेरे साथ ऐसा किया, ये खाली हम खुद को सेटिस्फाइड कर रहे हैं, if I am not wrong.
Absolutely, क्योंकि कोई मुझ पे चिल्ला रहा है तो वो इसीलिए चिल्ला रहा है क्योंकि वो डॉग है। कोई मुझसे बहुत प्यार से बात कर रहा है तो इसीलिए प्यार से बात कर रहा है क्योंकि उसके अंदर अच्छाई है। सो, हर इंसान, किसी को मैं सबसे बेस्ट, किसी को एंजल लगूंगी कि मनीषा जैसा कोई है ही नहीं, she is God, she is angel, मुझे इतने सारे कॉम्प्लीमेंट्स मिलते हैं, लोग पैर छू के जाते हैं।
Right,
लेकिन ऐसे चार लोग भी रहेंगे जो सोचेंगे she has a lot of attitude या she is like that like this, but वो खुद की सोच की वजह से है।
true, hundred and one percent.
पीपल टैग, यू नो, आपको एक एग्जाम्पल दूंगी मैं। फॉर एग्जाम्पल ये रिंग लेते हैं, ठीक है, ये रिंग के बारे में आप एक पॉइंट बताइए, any one point.
So this ring is fabulous, that's it.
Fabulous. Okay. Now I say it is diamond. Someone will say it is gold. Someone will say it is flower. अभी राइट कौन है?
Everyone is right.
Everyone is right, है ना? Everyone is right. सबसे ज्यादा प्रॉब्लम यहाँ पर है जब भी हम अपने आप को राइट प्रूव करते हैं और दूसरों को रॉन्ग, कि मैं सही हूँ, मैं सही हूँ, मैं सही हूँ, लेकिन हम ये समझने रेडी नहीं है कि सभी लोग सही है और सभी लोगों का तरीका, अनुभव, उनके खुद के सबकॉन्शियस माइंड में जो पैटर्न्स बनी हुई है वही हिसाब से वो इंसान देखने वाला है।
Okay, वहां पर सबसे ज्यादा डिफिकल्टीज आती हैं, सबका तरीका अलग है। राइट,
सो, अगर हम नॉन जजमेंटल रहते हैं तो सबसे बेस्ट लाइफ जा सकती है। नॉन जजमेंटल यानी कि जैसे लोग रिएक्शंस देते हैं लाइफ में, इसके आ, इस ये इसको बच्चे नहीं करने हैं, ओ my God इसको बच्चे नहीं करने हैं। किसी के चार बच्चे हैं तो ओ my God ये ज़माने में चार बच्चे क्यों कर रहे हैं। किसी ने एक भी शादी नहीं की, लिव इन में है तो लिव इन में रहना है इसको। और कोई कोई मतलब अगर दो शादी कर रहे हो, ओ my God इसने शादी की, ओ my God इसने एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर किया, ओ my God इसने तीसरी शादी की, तो जिंदगी पूरी गॉसिप में ही चली जाती है।
मतलब लोगों को खुद की problems को सॉल्व करने में इंटरेस्ट नहीं है, बट दूसरों के अंदर प्रॉब्लम कैसे क्रिएट करनी है,
कैसे क्रिएट करनी है या देखना है या अपना टाइम पास करना है, लोगों को ये समझ में नहीं आता है कि ये जो वक्त है वो कुछ सीखने के लिए है, अपने आप को बेटर बनाने के लिए है, अपने आप को इवॉल्व करने के लिए है।
राइट,
और शांति, जितना भी शांति में जी सके, जितना भी इन द मोमेंट जी सके, इतना ब्यूटीफुल, इतनी ब्यूटीफुल लाइफ है। लेकिन expectations, frustration, unforgiveness, jealousy, depression, ये सारी चीज़ों की वजह से लोग स्ट्रेस होते हैं, डिप्रेस्ड होते हैं, एक दूसरे को परेशान करते हैं और प्यार पाने के लिए कितना ही शाउट और स्क्रीम करते हैं, अटेंशन पाने के लिए कितना ही शाउट और स्क्रीम करते हैं।
और अपनी लाइफ को स्पॉइल कर रहे हैं। हाँ, हाँ।
लेकिन लोगों को ये सीक्रेट नहीं पता है कि प्यार देने से बहुत ज़्यादा प्यार मिलेगा। उसके लिए हमें भीख मांगने की ज़रूरत नहीं है या इरिटेट करने की ज़रूरत नहीं है या पॉजिटिव रहने की ज़रूरत नहीं है। हमें ऐसा इंसान बनना है कि भाई लोग हमें छोड़ के ना जाएं, हज़ारों लोगों को हमारी ज़रूरत हो, हमारे फैमिली को भी हमारी ज़रूरत हो, और वो तभी हो सकता है जब भी हम देने जाए।
राइट,
क्योंकि अगर मैं आपको बोलूँगी ले लीजिए फाइव लाख रुपीस सबको दूंगी, everyone will be willingly, सब लोग ले लेंगे, thank you thank you thank you.
Right.
लेकिन अगर मैं सबको बोलूँगी मुझे पाँच लाख दो, मुझे पाँच लाख दो, मुझे पाँच लाख दो, मुझे पाँच लाख दो, तो सब लोग भाग जाएंगे।
राइट.
और ये लोनलीनेस, क्योंकि हमें एक्सपेक्टेशन है, क्योंकि हम हमेशा मांगते रहते हैं, इसीलिए लोग भाग जाते हैं, इसीलिए इंसान लोनली होता है, इसीलिए वो डिप्रेस्ड फील करता है।
राइट.
ज़्यादातर लोगों की प्रॉब्लम यही है कि मुझे कोई पसंद नहीं करता, मेरे साथ कोई रहता नहीं है, किसी को मैं अच्छा नहीं लगता हूँ।
Yes.
भाई आप क्या दे रहे हो?
राइट.
आप दस लोगों को देना शुरू कर दो, देखो कैसे भीड़ लग जाती है सौ लोगों की।
Right. Agree.
So always that giving attitude, right? Expect more from yourself that you want to become a better person. मुझे एक अच्छा इंसान बनना है, मुझे एक बेटर स्पीकर बनना है, मुझे किसी को और ज़्यादा नॉलेज देनी है, मुझे लोगों को हेल्प करनी है, तभी जाके लोग हमारे पास आएंगे, अदरवाइज कोई नहीं आएगा। एंड then आपको ऐसे लगेगा कि भाई मैं बहुत ही अकेला हूँ, दुनिया में कोई है ही नहीं, सब लोग खराब है। सब लोग खराब इसीलिए है क्योंकि हमारी सोच ऐसी है।
राइट.
जिस दिन हम गिवर बन जाएंगे, जिस दिन हम देना शुरू कर देंगे, उस दिन हम एक्चुअली मैग्नेट बन जाएंगे।
राइट. सो मैं अगर ये सवाल पूछूं कि ये जो भी आप रिप्लाईज दे रहे हो वो एज अ कोच दे रहे हो या आप अपनी पर्सनल लाइफ में भी ये सब चीज़ों को प्रॉपर तरीके से इम्प्लीमेंट करते हो, क्या आपकी लाइफ में भी डिफ़िकल्टीज आती हैं या ऐसा कभी होता है कि जब आपको depression जैसा फील हो, आपको दर्द हो, ऐसा सब होता है आपकी लाइफ में? और अगर होता है तो उसको आप कैसे टैकल करते हो?
सो यस, uh, मेरे लाइफ, मेरी लाइफ में देखा जाए, अगर मैं मेरी लाइफ स्टोरी के बारे में बताऊं तो लोगों को ऐसे शॉक लगेगा कि इतना सारा पेन, इतना सारा दर्द, लेकिन I always see the bright side. क्योंकि दर्द आपने जैसे बोला मेरे लाइफ में आता है, तो ऐसा कोई इंसान नहीं है जिसके लाइफ में कोई इश्यूज नहीं है।
राइट.
करेक्ट? किसी को, को मैंने देखा है लोगों को, किसी को फाइनेंशियल इश्यूज है, लेकिन यूएस में सबसे रिचेस्ट इंसान जिसके पास पाँच हज़ार करोड़ है, उसने भी सुसाइड कमिट किया है। करेक्ट? तो mental health is most important. और मुझे ये पता है कि चाहे परिस्थिति कुछ भी हो, मनोस्थिति बहुत ही अच्छी होनी चाहिए।
True, right.
So when I was in seventh standard, तब से मेरे लाइफ में कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ चालू था। My mother got hit with cancer और आठ साल उनको बहुत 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 ही तकलीफ हुई। I have seen her dying every day. Last तीन साल जो उसके थे, जहाँ पे मैं कॉलेज में थी, तो उनको मॉर्फिन पे रखा था ऑलमोस्ट, क्योंकि बोन में कैंसर चला गया था, हड्डियाँ टूट रही थी। She was hundred and twenty K Gs, वो तेईस किलो की हो गई थी। लेकिन मैंने ये सोचा कि बस आज मैं उसे कैसे खुश रखूं। मेरे पास तभी दो रास्ते थे, या तो मैं दुखी हो जाऊं और नॉर्मल लोगों के लिए, लोगों की तरह रोना शुरू कर दूं कि मेरे साथ ऐसे क्यों हुआ, मम्मी के साथ ऐसा क्यों हुआ।
जैसा आपने कहा कि आपकी मॉम को इतनी सारी तकलीफ़ थी, तो किसी भी फैमिली में अगर किसी इंसान को तकलीफ़ होती है तो जनरली मैंने लोगों को देखा है कि वो कहते हैं अरे यार मुझे मेरी लाइफ में तो इतनी प्रॉब्लम है, घर पे इतनी सब तकलीफ़ है, तो वो सब सिचुएशंस को टैकल किस तरीके से करें?
सो, हमारे पास दो चॉइस है, या तो हम अटैचमेंट में रहे और रोते रहे, या दूसरा कमिटमेंट में रहे, यानी कि मैं हूँ ना तो सब ठीक हो जाएगा। सो, मैं वो चार्ज ले रही हूँ कि मैं मेरे डैड को खुश रखूँगी, मेरी मॉम को खुश रखूँगी, मेरे भाई को खुश रखूँगी, मैं पूरे सिचुएशन को हैप्पी बनाऊँगी।
राइट.
अगर हम रोते रहेंगे तो हम बहुत सारे लोगों पे बोझ बन जाएंगे।
So it's kind of your attitude matters कि भाई पॉजिटिव या नेगेटिव आपको किस तरीके से वो हैंडल करना है।
Attitude matters, yes, attitude, एटीट्यूड उसमें भी अटैचमेंट नहीं और कमिटमेंट, क्योंकि सब हर एक इंसान के लाइफ में वो वक्त आने वाला है, या फिर आपको अटैचमेंट में रहना पड़ेगा या कमिटमेंट में आपको यू हैव टू स्टैंड। तो अटैचमेंट में हमेशा पेन मिलेगा बिकॉज आप हमेशा नेगेटिव साइड देखोगे, दुखी रहोगे, आपको बहुत बहुत पेन होगा कि मुझे सब ठीक करना है। और कमिटमेंट में ऐसा होगा कि परिस्थिति कोई कुछ भी है, मेरा काम है मैं सबको खुश रखूं।
राइट।
आज मतलब एवरी डे मैंने कुछ ना कुछ किया है। मॉम को मतलब कौन सी सीरियल देखेंगे, सीरियल्स के बारे में डिस्कशन करना, फिर मॉम, मम्मी की फ्रेंड्स को बुलाना, स्कूल फ्रेंड्स को बुला के सरप्राइज देना, पार्टी करना।
मतलब ओवरऑल उनको कैसे खुशी के मोमेंट दे सको, आपका पूरा फोकस उसके ऊपर था।
एब्सोल्युटली उसके ऊपर ही था। और फिर एक साल मैं कैंसर हॉस्पिटल में रही थी चेन्नई में। डॉक्टर ने बोला कि पेनलेस लाइफ दे सकते हैं, तो एक साल वहाँ पर ही थी मैं। तो वहाँ पर भी सारे पेशेंट्स को मैं बोलती थी कि चलो समझ लेते पाँच ही दिन है, अब क्या करना है, पाँच ही दिन जीने वाले हैं हम सब लोग, अभी कितना दुखी होना है, कितना रोना है, कितना रिग्रेट करना है, किसी को माफ़ नहीं कर पा रहे हो, मेरे साथ ऐसे क्यों हुआ, ये सब डिस्कशन करते रहना है जो सालों से कर रहे हो, या फिर डम शराज खेलना है, अंताक्षरी खेलना है, डांस करना है, पाँच ही दिन है।
राइट। और ये पल को, ये मोमेंट्स को एंजॉय करना है।
यस, फिर वो भले पाँच दिन के पच्चीस साल हो, लेकिन ये ऐसे ही जीना है कि पाँच ही दिन है, अभी क्या क्या बाकी है, क्या क्या करना है, कितने मज़े करने हैं। और, और एक बात मैंने किसी से सुना था कि इतनी मैं कंटिन्यूअस पार्टीज़ कर रही थी, यू नो, बहुत सारे कजिन्स आए थे और बहुत सारे पार्टीज़, तो किसी ने मुझे बोला कि पार्टीज़ इतनी सारी, now stop, you know, relax, थोड़ा ब्रेक ले लो। तो मैंने बोला जब भी लोग स्ट्रेस लेने में ब्रेक नहीं लेते हैं तो मैं खुश रहने में क्यों ब्रेक लूँ, right?
<laughs> एंजॉय करना है ब्रेक।
So people want to take stress, unlimited stress लेना है, लेकिन किसी ने थोड़ा बहुत मजे कर लिए तो अरे शांति रखो, बस हो गया, इतना क्या ज़रूरत है, you know, कब क्या, हाँ कब प्रॉब्लम आ सकती है, प्रॉब्लम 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 पे फोकस रहता है।
हाँ, लाइफ में कब क्या हो सकता है, कब प्रॉब्लम आ सकती है। <laughs>
हम लाइक खुशी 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 पे फोकस रहना चाहिए। छोटी छोटी चीज़ों में हमें मज़े लेने हैं, छोटी छोटी चीज़ों को एंजॉय करना है, तो ही आप खुश रह सकते हो, वरना स्ट्रेस तो है ही आजू बाजू। और स्ट्रेस अगर अंदर नहीं है तो बाहर स्ट्रेस देने वाले लोग बैठे हैं कि आप खुश कैसे हो, इतनी, इतना कुछ चल रहा है, आपको स्ट्रेस क्यों नहीं आता है।
वेरी ट्रू।
सो ये सभी लोगों के डायलॉग्स होते हैं। आई रियली पिटी पीपल के उनको जीना नहीं आता है, और सभी लोगों को पता है कोविड में भी इतना एक्सपीरियंस हुआ है कि कौन कब चला जाता है पता नहीं चलता है, लेकिन वो दो दिन तक लोगों को ऐसे लगता है कि बस जीना चाहिए, जीना चाहिए, लेकिन तीसरे दिन they are back to taking stress.
Right and they are like dependent हो गए, मतलब वो उनकी जो हैप्पीनेस है वो भी I think so dependent on others completely, that is the reason.
Others, others, इसने ये किया तो आई विल बी हैप्पी, उसने वो किया तो I will be happy.
But I think so होना ऐसा चाहिए कि हमारी वैल्यूज हमें खुद को बनानी चाहिए। जैसे एक कहावत है ना कि भाई शहद को कोई कितना भी गिरा दे तो भी उसका मिठास कम नहीं होता है। तो किसी और के बोलने से आ, हमारी वैल्यू कैसे कम हो सकती है, बट ये समझ में नहीं आता है।
Absolutely करेक्ट, करेक्ट. और कोई ना कोई बोलने ही वाला है, कुछ ना कुछ कोई ना कोई बोलने ही वाला है, क्योंकि सब लोगों का अनुभव अलग अलग है, राइट right?
राइट
अगर टीचर बहुत ही अच्छे से क्लास में बच्चों को रख रही है, लेकिन किसी एक बच्चे ने शैतानी की और उस पर चिल्लाया तो बच्चों को ऐसे लगता है कि she is very bad, she is very strict.
Right
तो कुछ बच्चों को, हजार में से दो बच्चों को ऐसा लगता है, लेकिन उनकी समझ उतनी है, उनकी जो समझ है इसीलिए उनको उसका डीपर लेवल का मीनिंग नहीं पता है कि ऐसा हुआ तो क्यों हुआ।
राइट, इसके लिए ऐसा होता है।
और दो तरीके हैं इंसान को देखने के, एक उसने ऐसा क्यों किया और दूसरा उसने ऐसा क्यों किया होगा।
हम्म राइट,
तो वो सेकंड वाला जो तरीका है, उसने ऐसा क्यों किया होगा, तो वो तरीका बेटर तरीका है,
हाँ हाँ हाँ, मतलब आपका बात करने का, सोचने का और पूछने का तरीका बहुत मैटर करता है।
बहुत मैटर करता है।
राइट right. जैसा आपने बताया आपकी लाइफ की जो डिफ़िकल्ट सिचुएशंस, मतलब मैं अगर ऐसा कहूँ कि डिफ़िकल्ट पार्ट को भी आपने बहुत अच्छे तरीके से एंजॉय किया और स्पेंड किया है, तो बहुत सारे लोगों की लाइफ में ऐसे डिफ़िकल्ट पार्ट्स आते हैं बट वो उससे बाहर ही नहीं निकल पाते हैं। मतलब घर में कोई बीमार है, किसी को बड़ी बीमारी है, किसी को तकलीफ है, तो इस सिचुएशंस को आपने जैसे बोला कि आपने टैकल कर लिया, बट हर कॉमन आदमी इसको कैसे टैकल करे?
सो टैकल करने के लिए बहुत समझदारी चाहिए और ये समझना है कि पहले तो जो वक्त है उसे एंजॉय करो, बी इन द मोमेंट. मैं अगर एक कॉफ़ी का सिप भी लेती हूँ तो एकदम हंड्रेड परसेंट फील करती हूँ। अभी जैसे कि हम लोग यहाँ पे एक वीडियो शूट कर रहे हैं, so I am hundred percent over here, my mind is not anywhere else.
Right.
जब भी मैं और कुछ करूँगी, जब भी मैं सो रही हूँ तो hundred percent I feel the air, कंबल को फील करूँगी और मुझे ऐसे लगेगा इससे बेटर लाइफ ही नहीं है।
right
जब मैं खाना खाऊंगी तो एक एक बाइट को फील करूँगी और मुझे लगेगा इससे बेटर कोई लाइफ ही नहीं है, क्योंकि इंसान कभी थॉटलेस नहीं रह सकता, हमेशा हज़ारों थॉट्स उनके दिमाग में आते रहते हैं, लेकिन हम अपने थॉट्स को चूज़ कर सकते हैं, क्योंकि अगर मैंने मेरे थॉट्स को चूज़ नहीं किया तो अनजाने में मुझे बुरे थॉट्स आ जाएंगे।
राइट
यानी कि मुझे जानबूझ के अभी ये सोचना है कि यहाँ पे आ, कितना अच्छा स्टूडियो है, ये माइक कितना अमेजिंग है, you know मैं किसी अच्छे इंसान से बात कर रही हूँ, तो मैं मेरे थॉट्स को चूज़ कर रही हूँ।
राइट
तो वैसे ही हम जहाँ पर भी हैं वहाँ पर अपने थॉट्स को चूज़ कर सकते हैं और हंड्रेड परसेंट वो मोमेंट में रह सकते हैं। जैसे ही घर पे किसी को तकलीफ़ है, तो मुझे, हमें ये सोचना है कि मुझे ये इंसान को खुश करना है। उसके पहले, उसके लिए सबसे पहले हमें खुश रहना पड़ेगा, क्योंकि जब भी मेरी मम्मी को भी तकलीफ़ थी तो मैं हमेशा दिखाती थी और खुश रहती भी थी, क्योंकि उसे फिजिकल पेन तो है, लेकिन अगर मुझे दुखी देखेगी तो उसको मेंटल पेन भी शुरू हो जाएगा, उसे गिल्टी भी फील होगा कि मेरी बच्ची मेरे वजह से दुखी है।
राइट।
तो ऑलरेडी किसी को शारीरिक तकलीफ है तो उसे मानसिक तकलीफ हमें नहीं देनी है खुद दुखी रह के। अगर हम खुद ठीक रहते हैं, खुद खुश रहते हैं, तो हम दस लोगों पे ऑलरेडी एहसान कर रहे हैं।
राइट। तो ये जो इतने डिफ़िकल्टीज देखने के बाद भी आपने ये कोच और counselor बनना ये क्यों सिलेक्ट किया? या बचपन से आपका पहले से ये फिक्स था मुझे यही करना है, या फिर ऐसी कोई चीज़ जिसने आपको ये करने के लिए मोटिवेट किया?
राइट। सो बचपन से तो मुझे फिल्म स्टार ही बनना था, मुझे सीरियल में ही काम करना था। I was very passionate about fame.
Right.
मुझे लाइमलाइट में रहना बहुत पसंद था, मुझे बहुत अच्छा लगता था जब भी मुझे बहुत इंपॉर्टेंस मिले बहुत सारे लोगों से एक साथ।
हम्म।
सो, ये हमेशा करना था जो घर से अलाउड नहीं था।
<laughs> मतलब ये एक इंटरेस्टिंग पार्ट था कि जिसमें आपको लगा कि हाँ बस नहीं मुझे लोग देखे मेरी तारीफ करे और मैं फेम में रहूं।
ट्राई भी किया था, इंटरेस्टिंग पार्ट था। <laughs> यस, ये मुझे हमेशा था।
राइट।
तो वो पॉसिबिलिटी नहीं हुई because dad ने मना कर दिया। बहुत सारे, मतलब बहुत रिक्वेस्ट करने के बाद एक मैंने सीरियल शूट भी की थी जो रिलीज़ नहीं हुई, वो महिमा चौधरी और सनी देओल के साथ थी। uh, क्योंकि उसके बाद सेकेंड एपिसोड से ही डैड ने मना किया तो मैंने स्टॉप कर दिया। मॉम ने मुझे सपोर्ट किया था छुपके से करने के लिए। सो, मैंने सोचा कि ओके ये पॉसिबल नहीं है, फिर और मैं ऐसा क्या करूं। मुझे स्टेज हमेशा बहुत पसंद था कि मुझे स्टेज पे रहना है, प्लस मुझे वैल्यूज़ देने थे हमेशा लोगों को।
राइट।
फिर मॉम को जब भी कैंसर हुआ और मैं हॉस्पिटल में एक साल रही तो मुझे समझ में आया कि मैं कितने लोगों को एक साथ हील कर पा रही हूँ, कितने लोग मेरे वजह से खुश हो पा रहे हैं। मतलब ऑलमोस्ट पचास कैंसर पेशेंट्स मेरे सामने हैं और वो डांस कर रहे हैं और वो ऐसे डिसाइड कर रहे हैं कि आज के बाद तो कैंसर तेल लगाने गया, I am going to enjoy my life, मैं मज़े करूँगा वैसे।
True.
तो वो जो फीलिंग मुझे मिल रही थी तभी, वो जो हैप्पीनेस मुझे मिल रही थी दूसरों को खुशी देने में, तो मुझे ऐसे लगा कि यस, मुझे मेरी फील्ड भी साइकोलॉजी ही लेनी चाहिए। एंड थैंक गॉड मुझे वो सब रास्ते धीरे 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 मिलते गए।
Great. As a coach and counselor कभी ऐसी सिचुएशंस आई है कि आप किसी को असिस्ट कर रहे हो, कोई इंसान आपकी प्रॉब्लम शेयर आपके साथ में उसने प्रॉब्लम शेयर किए, लेकिन शेयर करने के बाद आप जो सॉल्यूशंस दे रहे हो वो सॉल्यूशन प्रॉपर वर्क नहीं हुआ है और उससे चीज़ें और ख़राब हो गई है, ऐसा कभी किसी के साथ में हुआ है?
नहीं, thank God, God's grace hundred percent successful है सारे केसेस जो मैंने डील किए हैं।
Very good.
बहुत सारे डिफ़िकल्ट केस आए हैं जहाँ पे मुझे ऐसे लगा है कि मुझे ये केस नहीं लेना चाहिए। So I would tell you about one case.
There was one person who was very depressed, मतलब पाँच साल से मेडिकेशंस पे था वो बंदा और uh, बहुत ही एंगर था उसके अंदर। तो मम्मी पापा को, सारे रिलेटिव्स को वो मारता था और मुझे ऐसे लगा that not possible for me. Then he came, parents उसको लेके आए, तभी भी उसने पेरेंट्स पे हाथ उठाया था। और मुझे ऐसे लगा, मैंने बोला भी था कि मैं ये नहीं लूँगी केस, लेकिन my manager told me ma'am आप ले ही सकते हो, आप ना मत बोलो। एंड then मैंने सोचा ठीक है, I will give it a try. तो वो बंदा जब भी मेरे सामने बैठा था तो बहुत ही गुस्से से देख रहा था मुझे कि आप मुझे ठीक करोगे। तभी मैंने you know उसे बोला कि I think you know you are right और बाकी सब आपके साथ बहुत गलत हुआ है। And that was a time you know that he surrendered and then I could do it very nicely. वो केस मैंने इतना ब्यूटीफुली सॉल्व किया, आज उनका पूरा फैमिली इतना खुश है। Uh, मैंने I think दो लाख रुपए चार्ज किए थे वो रिजॉल्व करने में पूरा इश्यू छः महीने में। उन्होंने मुझे लास्ट में ऐसे बोला कि अगर आपने बीस लाख भी बोला होता ना तो भी कम होता जो रिजल्ट हमें मिला है। सो गॉड्स ग्रेस के बहुत ही इजीली सारी चीज़ों के रास्ते मुझे मॉम के आशीर्वाद से और you know सूझ जाते हैं कि बस कौन से केस को कैसे हैंडल करना है। एंड मैं तभी हाथ में लेती हूँ जब भी मुझे पता है कि बस मैं ठीक कर ही पाऊंगी।
आज की डेट में ये ये सब जो प्रॉब्लम्स आ रही है, डिप्रेशंस और ये, उसको छोड़ के भी एक प्रॉब्लम्स है ना बहुत मेजर मेजर दिख रही है, वो ये है कि पेरेंट्स और किड्स, पेरेंट्स अगर कुछ बोल रहे हैं तो किड्स समझ नहीं पा रहे हैं, या किड्स अगर कुछ बोल रहे हैं तो पेरेंट्स समझ नहीं पा रहे हैं। मतलब बहुत सारी कंप्लेंट्स है कि भाई हमारे बच्चे टैकल नहीं हो पा रहे हैं। तो what is the main reason, इसका सबसे बड़ा कारण क्या है?
मेन रीज़न ये है कि nobody is a good listener. सबको सिर्फ बोलना है, सबको इंस्ट्रक्शंस देना है, राइट right?
इंस्ट्रक्शंस देना है ओनली,
और दूसरा, पेरेंट्स ये नहीं समझ पा रहे कि बच्चे यहाँ पर है और पेरेंट्स यहाँ पर है, तो पेरेंट्स को यहाँ पर आके बात करनी पड़ेगी। लेकिन वो ये सोचते हैं कि बच्चे यहाँ पर आके हमें समझे, वो हमारी पूरी जर्नी को समझे, वो हमारे प्रॉब्लम्स को समझे, वो सारी चीज़ों को समझे। लेकिन अगर मैं आपको बोलूँ राइट कि आप नरेंद्र मोदी की तरह पूरे इंडिया को हैंडल करो, आपको अगर नॉलेज नहीं है तो आप कैसे कर पाओगे? अगर वो लेवल की बातें मैं आपसे करूँ तो आप कैसे मैनेज कर पाओगे?
राइट, नहीं कर, राइट
और हम पेरेंट्स जब भी बच्चों को ऐसे सी, सीधा बोल देते हैं कि भाई तुमको क्या पता मैंने कितनी डिफ़िकल्टीज देखी है, हमारे ज़माने में ऐसा था वैसा था, एक्चुअली उसे तो हमारे तीस साल की जर्नी नहीं पता है और हम एक्सपेक्ट करते हैं उसे पता चले।
राइट,
तो हमें वो लेवल पे जाके उनसे बात करनी पड़ेगी, उनको समझना पड़ेगा। और स्पेशली हम ये सोचते हैं कि उसको क्या प्रॉब्लम है, घर दिया है, गाड़ी दी है, अच्छा खाना दिया है, एसी में सोते हैं, गाड़ी में घूमते हैं, उनको तकलीफ क्या है?
पर उनकी तकलीफ है, किसी ने उनको मोटा बोला, किसी ने उसको लंबू बोला, कुछ किसी ने उसको चश्मिश बोला, किसी ने उसको क्रश हुआ, ये स्कूल्स में अभी क्रश होना शुरू हो जाता है, उसको क्रश हुआ और उसके ही फ्रेंड को वो लड़की पसंद है, तो वो सारी चीज़ें उनके लिए ऐसे होता है कि भाई सुसाइडल होता है।
राइट
उनको ऐसे लगता है कि ये बहुत बड़ी चीज़ हो रही है मेरे साथ। जैसे हमें भी लगता है कि हमारी बीएमडब्ल्यू को किसी ने स्क्रैच, कहीं पे स्क्रैच आ गया या कोई you know छोटी सी चीज़ें या कोई एक्सपेंसिव चीज़ खो गई, या अगर मेरी चूड़ी खो गई और मैं सोचूं कि मेरी दो लाख की चूड़ी खो गई, तो ये चीज़ भी बहुत ही छोटी है। अगर हम इवॉल्व हो जाए, अगर मैं अस्सी साल की हो जाऊं और अगर ये सोचूं कि बीएमडब्ल्यू में स्क्रैच आया था तो मैं चार दिन रोई थी, या दो लाख की चूड़ी खो गई थी तो चार दिन रोई थी, तो हमें खुद को ऐसा लगेगा कि अभी किडनी फेल हो गई है, अभी मैं चल नहीं पा रही हूँ, अभी मैं you know कुछ कर नहीं पा रही हूँ, और वो छोटी सी बात को लेकर I was crying so much.
हम खुद के ऊपर हंसेंगे। Right
जैसे मैं छोटी थी तभी मैं भी वो घर घर खेलते थे तो उसका एक बर्तन खो गया था, मेरा क्रेयॉन कलर एक खो गया था, मैं इतना रोई थी, ऐसे लगी लगा था कि दुनिया खत्म हो गई। तो हर एज में सफरिंग है उनके लेवल की,
लेकिन माता पिता ये कहते हैं कि हमने तो बहुत सेक्रीफाइस किया इन बच्चों के लिए और ये बच्चे अब हमारी बिल्कुल नहीं सुनते हैं। हमने इनके लिए सब कुछ किया है, अपनी जान तक दे दिए, जो टाइम है वो सब कुछ दे दिया है, पैसा दे दिया है, फिर भी ये हमारी नहीं सुनते हैं।
इसीलिए क्योंकि राइट कम्युनिकेशन नहीं है। मैं मानती हूँ that every parent is a best parent.
But क्या सिर्फ माता पिता ही सेक्रीफाइस करते हैं या बच्चे भी सेक्रीफाइस करते हैं?
सैक्रिफाइस तो बच्चे भी करते हैं और माँ बाप डेफिनेटली बहुत ज़्यादा करते हैं, लेकिन एक प्रॉब्लम यह है कम्युनिकेशन गैप। कम्युनिकेशन सही नहीं है तो कुछ भी सही नहीं है। मैंने देखा है कि बहुत ही गरीब माँ बाप है, बच्चों को कुछ नहीं देते फिर भी बॉन्ड बहुत ही स्ट्रांग है। बहुत ही पैसे वाले पेरेंट्स हैं, बच्चों को सब कुछ देते हैं फिर भी बॉन्ड नहीं है, क्योंकि उसका प्रॉब्लम है कम्युनिकेशन स्किल्स और कम्युनिकेशन सेंस। स्किल्स का मतलब यह है कि हम comma, full stop, punctuation, tone right तरीके से यूज़ करें। यानी कि फॉर एग्जाम्पल मैं अगर आपको ये बोलूँ कि मैंने कहाँ कहा कि मैंने राहुल को चॉकलेट दी, अगर यही सेंटेंस मैं राहुल पे प्रेशर डालूं, मैंने कहाँ कहा कि मैंने राहुल को चॉकलेट दिया, अगर यही प्रेशर मैं चॉकलेट पे डालूं, मैंने कहाँ कहा कि मैंने राहुल को चॉकलेट दिया, मैंने तो मिर्ची दी थी। अगर मैं मैं पे फोकस करूं, मैंने कहाँ कहा कि मैंने राहुल को चॉकलेट दिया, वो तो स्मिता ने कहा था, यानी कि वो सेंटेंस का मीनिंग बदल जाता है। वो होती है कम्युनिकेशन स्किल्स जो लोगों में नहीं होती, और दूसरा है कम्युनिकेशन सेंस, यानी कि किसके सामने क्या बोलना, कितना बोलना, और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि कब चुप रहना। ये लोगों को नहीं पता है, जिसके वजह से हर रिश्ता फेल होता है।
राइट
चाहे वो माँ बाप और बच्चों का हो, चाहे वो सिबलिंग्स का हो, चाहे वो आपका रिश्ता दुनिया के साथ हो, या एक सोलमेट या रिलेशनशिप के साथ हो, सिर्फ हमारे बात करने का तरीका और कितना बोलना है, कब चुप रहना है, बस वो एक चीज़ अगर लोग सीख जाए तो बहुत ही शांति हो जाएगी पूरी दुनिया में।
आपने ये सब बातें सीख ली, आप सिखा रहे हो, बट बचपन से ऐसा कोई इंसान है आपका या कोई रोल मॉडल है कि जिसको आप फॉलो करते हो और आपको लगता है कि बस ये इससे मुझे बहुत कुछ सीखने को मिलता है? वैसे लर्निंग आप सीखते सबसे हो, बट आपका कोई रोल मॉडल है?
मेरी रोल, रोल मॉडल मेरी मम्मी थी, क्योंकि वो हमेशा छोटी छोटी चीज़ों में खुशियाँ ढूंढ लेती थी।
ग्रेट।
कितनी भी तकलीफ़ें होती थी वो डांस करती थी, वो कभी भी माइक लेके स्टेज पे बोलना शुरू कर देती थी, मुझे हमेशा एनकरेज करती थी। और उसका सपना था कि मैं बहुत ही पावरफुल और पॉजिटिव इंसान बनूँ, नो मैटर what. तो बस वही चीज़ मुझे इतना आगे लेकर आई। सो ये एक मोटिवेशन है बस मेरी मॉम का सपना के, उसका बस एक ही था कि बस मैं सक्सेसफुल बनूँ या मैं आ, एकदम हैप्पी रहूँ। तो वही एक चीज़ थी जिसने मुझे इतना पुश किया कि बस यस जेन्युइनली पूरा किया।
हर माँ बाप की एक्चुअली ये विश होती है और आपने उसको जेन्युइनली पूरा किया है अच्छे तरीके से।
यस, और मैंने हमेशा देखा था कि वो हर हर मुसीबत में खुश रहती थी।
दैट इज़ वेरी good,
तो क्या हुआ, सो what, ठीक है, उसमें क्या प्रॉब्लम है, हो जाएगा। तो ये सब देख के जब उसको इतनी पीड़ा भी हो रही थी तभी भी वो खुश रहती थी, हंसती थी। उसको कितना भी दर्द हो रहा था वो नहीं रोती थी, क्योंकि उसको पता था कि वो रोएगी तो दूसरे दस लोग रोएंगे। तो ये सारी चीज़ों ने मुझे बहुत कुछ सिखाया और मैं सीखती तो हर इंसान से हूँ।
ग्रेट,
ऐसा कोई एक पर्टिकुलर रोल मॉडल नहीं है, लेकिन मुझे जहाँ पे भी सीखने का मौका मिले वो अच्छी चीज़ें मैं तुरंत सीख लेती हूँ और इम्प्लीमेंट करना शुरू कर देती हूँ अपने लाइफ में।
सीख लेते हो। ग्रेट। अब एज अ कोच आपके पास है ना बहुत सारे लोग अलग अलग प्रॉब्लम्स लेके आते हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स ऐसी होती है जो आपने लाइफ में फेस ही नहीं किए। तो फिर जो अलग अलग प्रॉब्लम्स लेके आते हैं, जो प्रॉब्लम्स आपने फेस ही नहीं किए, तो उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आप किस तरीके से देते हो या क्या बेस पे देते हो?
ओके, सो पहले पूरा इश्यू समझने के बाद, पूरी चीज़ें समझने के बाद मुझे ये पता चलता है कि कौन सी थेरेपीज उन पे काम करेगी। बिकॉज अगर बातों से सब ठीक हो जाता तो पूरी दुनिया ठीक हो गई होती।
ट्रू।
सो, बातों से सबसे पहले कुछ ठीक नहीं होता है, क्योंकि एडवाइस देने वाले घर में ही पांच जन बैठे हैं। सो, उनके सबकॉन्शियस माइंड को रीवायर करना पड़ता है, उनके सबकॉन्शियस माइंड के लेवल पे ट्रीट करना पड़ता है, बिकॉज बचपन से लेके अभी तक बहुत सारे एक्सपीरियंसेस, अनुभव उनको हुए हैं, जो अनुभव के वजह से इंसान की मेंटल परिस्थिति ऐसी हो गई है। सो, वो अनुभव को चेंज करना, सबकॉन्शियस माइंड में जाके उसको रीवायर करना, NLP, reiki, pranic healing, arhatic, crystal healing, वो सारे कॉम्बिनेशन से सेल्फ हिप्नोसिस, वो सारे कॉम्बिनेशन से मैं किसी को ट्रीट करती हूँ।
मतलब ये सब अलग अलग प्रोसेस है लोगों की प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन निकालने के लिए।
यस,
सो, आप सिर्फ आपका ज़्यादातर फोकस जो यंग एज है वो रहते हैं या बच्चे भी रहते हैं?
हर एक इंसान after six years, six year old के बाद अस्सी साल के भी स्टूडेंट्स हैं मेरे पास और छः साल के भी स्टूडेंट्स हैं।
मैंने आपका देखा है कि छः साल आपने बोला, तो आप जो बच्चों के लिए ना आपका एक कोई ऐसा आप Midbrain करके कुछ करते हो जिसमें आप ऐसा कहते हो कि बच्चे आंख बंद करके भी चीज़ों के बारे में गेस कर सकते हैं, तो what is that actually?
Okay, so उसमें actually we work on third eye. Third eye जो शंकर भगवान की भी होती है, वो तीसरी आँख खुल जाती है, तो वो तीसरी आँख छः से सोलह साल के बीच में ही एक्टिवेट हो सकती है, जिससे उनके इंट्यूशंस पावरफुल हो जाते हैं।
ओके,
और जैसे ब्लाइंड लोगों के पास पावर्स होते हैं, उनकी दूसरी सब सेंसेस बहुत पावरफुल होती है, जैसे टच, स्मेल, टेस्ट, साउंड, तो वो भी ब्रेन डेवलपमेंट कोर्स में बच्चों के वो सारी चीज़ें बहुत ही पावरफुल हो जाती है। वो पावरफुल होने के वजह से वो लोग टच से भी, स्मेल से भी सारी चीज़ों को रिकग्नाइज कर सकते हैं। लेकिन मेन रीज़न ये वर्कशॉप का है अपने थर्ड आई को एक्टिवेट करना, यानी कि कंसंट्रेशन को इम्प्रूव करना। अपने जो सेवन चक्रास है उसमें से थर्ड आई जो है वो रिस्पॉन्सिबल है कंसंट्रेशन के लिए, और वो एक्टिवेट करने से बच्चों का कंसंट्रेशन बढ़ता है, जिसकी वजह से वो लोग अच्छे से फोकस कर पाएंगे। They will get better marks also. So that is the main reason, balancing the brain. हर एक इंसान के दो ब्रेन्स होते हैं, एक लेफ्ट और एक right. Left is all about logic, right is all about creativity. लेकिन एक ही ब्रेन काम कर सकता है, या तो आपका लेफ्ट ब्रेन अभी काम कर रहा है या तो राइट ब्रेन, लेकिन ये इसके बाद दोनों ब्रेन एक साथ काम करेंगे। एंड जस्ट इमेजिन कि आप एक पैर से भाग रहे हो तो आपकी स्पीड क्या है, और दोनों पैर से भाग रहे हो तो स्पीड क्या है। तो दोनों पैर से जब भी हम भाग रहे हैं तो स्पीड ज़्यादा है, वैसे ही दोनों ब्रेन से अगर बच्चा भाग रहा है तो उसकी स्पीड बढ़ जाती है। So that is the main reason of doing this workshop and it is very powerful.
तो यू मीन टू से बच्चा बिना देखे चीज़ों को गैस कर सकता है, चीज़ों के बारे में टच करके बता सकता है।
Yes,
तो इसमें जब आपके एक्चुअल में ऐसे स्टूडेंट्स हैं कि जिन्होंने ये किया है और अभी बिना देखे वो टच करके ही नंबर बता सकते हैं या कलर बता सकते हैं या क्या चीज़ है या क्या लिखा हुआ है वैसा बता सकते हैं, ऐसा कोई रियल एक्सपीरियंस है कि जो ये सब कर सकता है बच्चा?
500 से ज़्यादा स्टूडेंट्स हैं जो कर सकते हैं, जिन्होंने मैं, मैंने जिनको ट्रेन किया है।
ओह, blindly they can do that all.
Yes yes yes.
Great. So अभी अभी तक का आपका सफ़र जो रहा है एज अ कोच आप कर रहे हो और काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ करवा रहे हो माइंड डेवलपमेंट के लिए, डिप्रेशंस के लिए, तो इन फ्यूचर आपका क्या प्लान है?
इन फ्यूचर बस मुझे यही करना है जो मैं कर रही हूँ, और मेरा मेन गोल और विजन ये है कि जो भी मेरे संपर्क में आए वो हमेशा खुश रहे और वो इवॉल्व हो जाए।
हम्म।
उसके लिए मैं खुद भी सीख रही हूँ कि और मैं बेटर तरीके से कैसे दे सकती हूँ, कैसे कर सकती हूँ।
कैसे? राइट
प्लस मुझे बहुत अच्छा लगता है लोगों को खुश देखना, लोगों को ये समझाना कि लाइफ इतनी ख़राब नहीं है जितना आप सोच रहे हो, जितना आप फील कर रहे हो।
जितना आप सोचते हो।
लाइफ बहुत ही अच्छी है, चाहे कुछ भी हो जाए लाइफ में।
I totally agree with this point कि लाइफ रियल में ब्यूटीफुल है। अगर आपका सोचने का तरीका चेंज हो जाता है ना तो बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है।
और हर इंसान को सिर्फ एक ही इंसान चाहिए खुश रहने के लिए। एक इंसान उसको शांति से सुने, शांति से समझे, उतना ही काफ़ी है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि लोगों को बहुत कुछ चाहिए। शांति क्या है, शांति चाहिए, लेकिन इतना कुछ करने के बाद वो लोग शांति को अचीव करना चाहते हैं और उनको पता ही नहीं है कि जो चीज़ अपने अंदर है वो बाहर ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। सारी चीज़ें करो, बहुत ही मन लगा के करो, बहुत पैसे कमाओ, बहुत नाम कमाओ, बहुत मैं भी करती हूँ, लेकिन हर जर्नी में हर चीज़ में सुकून होना चाहिए।
सो फॉर नाउ फेम कितना इंपॉर्टेंट है?
मेरे लिए इम्पोर्टेंट तो कुछ भी नहीं है, मेरे लिए इम्पोर्टेंट तो ये बॉडी भी नहीं है, राइट right? तो
बट स्टिल एक होता है ना अंदर से, नहीं नहीं मुझे फेम मिलना चाहिए, लोग मुझे देखे, लोग मैं मेरे बारे में बात करें, लोग मेरी तारीफ करें, तो ये सब होता है या नहीं होता?
ये मुझे ऑटोमेटिक खुशी मिलती है उससे, लेकिन ऐसा नहीं है कि ऐसा नहीं होगा तो मैं दुखी हो जाऊंगी। सबसे इम्पोर्टेंट लोग जो है हमारे लिए या दुनिया में, जैसे कि नरेंद्र मोदी है या गांधी जी है, उनको भी हम रोज़ याद नहीं करते, करेक्ट?
राइट
उनका फेम सबसे ज़्यादा है, लेकिन उनको भी हम लोग साल में एक बार शायद याद करते हैं, या कभी इलेक्शन हुआ या कभी रोज़ हम लोग पैसे खर्च करते हैं, नोट पे गांधी जी का फोटो है, लेकिन रोज़ हम लोग याद नहीं करते।
राइट
तो ऐसा तो नहीं है कि लोगों के लिए मुझे चाहिए, क्योंकि लोग आज देखेंगे और छः महीने के बाद वापस एक बार देखेंगे, तो ऐसा कुछ नहीं है कि लोगों के लिए चाहिए। लेकिन हाँ, मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के लाइफ में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन करना चाहती हूँ, बहुत सारे लोगों को अंदर से खुश देखना चाहती हूँ, और वो जो सेल्फ लव है, वो सेल्फ लव के वजह से you know I I I love doing that, I love loving people, I love loving myself, I love spreading love, जिसके वजह से वो एक फेम फैक्टर आ जाता है। हाँ, दैट मुझे अच्छा लगता है लाइमलाइट में रहना, लेकिन वो इम्पॉर्टेंट कुछ भी नहीं है, क्योंकि जब भी कोई चीज़ इम्पॉर्टेंट हो जाती है उसके साथ दुख आता है।
right so fame is not that much important. मतलब ठीक है, अच्छा लगता है अगर कोई तारीफ करता है तो एनर्जी मिलती है।
Nothing is important. कोई कोई इंसान इम्पॉर्टेंट नहीं है, कोई रिश्ता इम्पॉर्टेंट नहीं है, कोई फेम इम्पॉर्टेंट नहीं है, ये बॉडी इम्पॉर्टेंट नहीं है, कुछ भी इम्पॉर्टेंट नहीं है।
हम्म। आप रिश्ता कहते हो इम्पोर्टेंट नहीं है। मेरे पास सबसे ज़्यादा डीएम आते हैं ये कि रिलेशनशिप में लोग रहते हैं, कोई लड़का लड़की के साथ रिलेशनशिप में है या लड़की लड़के के साथ रिलेशनशिप में, तीन चार साल तक उनका रिश्ता रहता है, फिर किसी कारण से या तो वो मेजरली ये केसेस आते हैं कि भी इसने मेरे साथ चीटिंग कर लिया या ये प्रॉब्लम हो गया और मैं इससे बाहर नहीं आ सकती हूँ या नहीं आ सकता हूँ। तो ये एक है ना सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है। तो इस प्रॉब्लम से बाहर निकलने का कोई पर्टिकुलर जो आप बोल रहे हो कि भाई हमें एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी चाहिए, बट अब मैंने रख ली है, चार साल का रिश्ता रख लिया है, मैंने सब कुछ सौंप दिया है, लेकिन अब मेरे साथ चीटिंग हो गई है, तो अब मैं उसका सॉल्यूशन कैसे करूँ?
सो, उसका जो सोल्यूशन है वो काफ़ी बड़ा है। हर इंसान का कस्टमाइज होता है, किसी को पाँच सेशन, किसी को दस, किसी को पंद्रह, किसी को बीस सेशंस लग जाते हैं। लेकिन हर तरीके से हमें ये समझना है कि स्पिरिचुअल लेवल पे, पहले स्पिरिचुअल लेवल की अगर मैं बात करूँ तो लेन देन, जितने कोई इंसान के साथ मेरी लेन देन है उतना ही मेरा रिश्ता वो इंसान के साथ रहने वाला है। अगर आपको एक स्टोरी बताऊं छोटी सी, एक छोटा सा बच्चा food court में, Karma, एक छोटा सा बच्चा फूड कोर्ट में जाता है, पाँच साल का बच्चा अपने फादर के साथ, और वो बोलता है कि मुझे ये सारी चीज़ें खानी है।
This is you are talking about karma if I am not wrong.
तो वहाँ पे कूपन सिस्टम है, तो father goes to the coupon counter, वहाँ पे सौ सौ की पाँच नोट देते हैं और एक कागज़ की पर्ची मिलती है। तो वो छोटा बच्चा सोचता है कि ये अंकल कितने बुरे हैं, इन्होंने मेरे पापा से इतने सारे पैसे लिए और छोटा सा कागज़ दिया। और फिर वो कूपन लेके उसके पापा दूसरे काउंटर पे जाते हैं और बहुत सारा फूड आता है। तो बच्चा सोचता है कि ये अंकल कितने अच्छे, कागज का टुकड़ा दिया और इतना सारा खाना दिया।
और इतना सारा।
वैसे ही हम छोटे बच्चे हैं, हमें नहीं समझ में आता है कि जो हो रहा है वो सही हो रहा है।
राइट
जैसे वो छोटे बच्चे को नहीं समझ में आ रहा था कि फूड कोर्ट में जो हो रहा है वो बिल्कुल सही हो रहा है, वैसे हम as a human being, as a इंसान, हमें ये समझ में नहीं आता है कि जो भी मेरे साथ हुआ, मैंने चार साल अच्छे बिताए, फिर मेरे साथ चीटिंग हुई, ऐसा हुआ, वैसे हुआ, जो भी हुआ वो हिसाब बराबर हुआ।
राइट
तो स्पिरिचुअल टर्म्स में हिसाब बराबर होना ही है,
it is karma, like मतलब जो आप करोगे वो होने ही वाला है और जो हो रहा है वो भी उसका भुगतान करना ही है।
करेक्ट, करना ही है। और वो जन्मों जन्मों का है। हमने एज अ human बीइंग सिर्फ कपड़े बदले हैं।
Right
as a human being हम सिर्फ ये प्लानट पे आए हैं, लेकिन हमने कोई और जन्म में किसी का बुरा किया है, इसीलिए ही जन्म से भी किसी को कैंसर होता है, किसी को पीड़ा होती है। तो हर इंसान का अलग अलग हिसाब है, वो भगवान ही जानता है। लेकिन हाँ, रिश्ता है तो तकलीफ है, तकलीफें आनी है, वो तकलीफों को सुलझा सकते हैं, वो तकलीफों को ठीक कर सकते हैं। अगर प्यार, फॉर एग्जाम्पल, अगर दो इंसान एक दूसरे के साथ बहुत ही अच्छे रिश्ते में है और कभी एक इंसान ने गलती से चीटिंग कर ली, लेकिन पाँच साल का कंट्रीब्यूशन याद करके उसको माफ़ भी कर सकते हैं। अगर वो इंसान कंसिस्टेंटली चीटिंग कर रहा है तो खुद को भी हम मेंटल ट्रॉमा से बचा सकते हैं। तो सॉल्यूशन हर इंसान के लिए अलग होता है कि अगर तकलीफ है रिश्ते में तो क्या तकलीफ है, उसको कैसे सुलझा सकते हैं, वो रिश्ते को ठीक करे या वो रिश्ते को छोड़ दे या वो इंसान को भूल जाए या वो इंसान को माफ़ कर दे या हम लोग खुद इवॉल्व हो जाए और सब चीज़ों में से, माया में से बाहर निकल जाए। तो हर स्टोरी के लिए एक अलग सोल्यूशन हो,
मतलब एक्सेप्टेंस एंड सॉल्यूशंस। अगर ऐसा है कि लाइफ में कोई भी चीज़ हो रही है, आप उसको अच्छे तरीके से समझ लो कि दो चीज़ें हैं हमारे पास, एक इसको सोच के हम प्रॉब्लम में रहे, सोचते रहे, डिप्रेशंस में जाए। दूसरा ये होता है हमारे पास रास्ता कि हम इसके दो उस पर काम करें कि भाई आइदर मैं उसको छोड़ दूँ, आइदर मैं उसके साथ रहूँ, माफ़ करके चीज़ों को छोड़ के।
उस पर काम करें। करेक्ट।
बट लोग उसको पकड़ के बैठते हैं और तब तक पकड़ के बैठते हैं जब तक ये और बहुत ज़्यादा ख़राब ना हो जाए।
पर मैं सिर्फ इतना ही बोलना चाहती हूँ कि रिश्ता वो ही होना चाहिए, जितने भी टीनेजर्स अगर ये वीडियो को देख रहे हैं या जितने भी अनमैरिड लोग जो अभी तक शादी नहीं की है, तो रिश्ता वही होना चाहिए जहाँ पे सुकून हो।
राइट, शादी करने का सुकून खत्म हो जाता है।
<laughs> मैरिज काउंसलिंग में देखा है मैंने, सारे लोग आके इतने कंप्लेन्स, इतनी चीज़ें, इतना, इतनी expectations, इतनी सारी चीज़ें।
<laughs> ऐसा, ऐसा कुछ है?
मतलब मैंने देखा है कि लोग शादी करते हैं, उनको ये समझ में नहीं आता है कि मैंने सामने वाले को खुशी और शांति देने के लिए शादी की है, पर उनको ये समझ, उन, वो लोग ये समझते कि सामने वाला मेरे लिए क्या कर रहा है, इसने मुझे कितना टाइम दिया, उसने मुझे कितना प्यार किया, उतने मुझे, इसने मुझे कितने पैसे दिए, मैं इसके लिए क्यों करूँ। तो वो बहुत बहुत सारी बहस, बहुत सारी तकलीफ़ें और एक दूसरे को चेंज करने की कोशिश, क्योंकि हर इंसान अलग होता है,
नहीं तो ये शादी के बाद में जो तकलीफ हो रही है बहुत ज़्यादा, जितने भी आप देखते हो अंडरस्टैंडिंग नहीं है।
नहीं है।
तो वो अंडरस्टैंडिंग के लिए कुछ ऐसा पॉइंट कि भाई एक पर्टिकुलर आप एक छोटी सी चीज़ है, दो चीज़ों का ध्यान रखो ना तो भी आपकी लाइफ अच्छी हो जाएगी, तो ऐसे कौन से पॉइंट है?
सो जनरली मैं प्री वेडिंग काउंसलिंग्स करती हूँ, उसमें मैं आ, बहुत सारे पॉइंट्स बताती हूँ और मैं गारंटी देती हूँ कि आपके ज़िंदगी के सेवेंटी सेवेंटी फाइव ईयर्स अच्छे जाएंगे, क्योंकि आप शादी कर रहे हो तो एक इंसान के साथ पचास से ज़्यादा साल जीने वाले हो। तो सबसे पहले उसे चेंज करने की कोशिश मत करो। दूसरा, वो जैसा है वैसे उसको रिस्पेक्ट करो, जो भी आप दोनों के बीच में डिफरेंसेस है वो रिस्पेक्ट करो। प्लस आप सिर्फ देना सीखो, लेने की बात मत करो। प्यार दो, सुकून दो, रिस्पेक्ट दो, हैप्पीनेस दो, शांति दो, स्माइल दो, अप्रिसिएशन दो।
और बदले में लो, लोग, लेकिन लोग बोलते हैं ये सब देने के बाद हम क्या बदले में सिर्फ दर्द ले लें?
पर दर्द क्यों? क्योंकि हम देंगे तो हमें मल्टीप्लाई होके कुदरत वापस देना ही है, देना ही है। दर्द सिर्फ और सिर्फ हम अपने आप को दे सकते हैं, कोई हमें दर्द नहीं दे सकता।
You mean to say this all are mentality, आप अपने मेंटल को कैसे सेट करते हो?
यस, मतलब अगर मुझे कोई वक्त नहीं दे रहा है और अगर मुझे दर्द हो रहा है तो इट इज़ माई मेंटालिटी, क्योंकि मैं उसके ऊपर डिपेंड हूँ। मैं, मैंने अपना रिमोट दिया है कि ये मुझे टाइम दे तो मैं खुश रहूँ, ये मुझे प्यार करे तो मैं खुश रहूँ, ये मुझे समझे तो मैं खुश रहूँ।
मतलब अपनी खुशी पूरी हम लोग दूसरों के ऊपर डिपेंडेंट हो गई है। That is the main reason of pain.
exactly, Exactly. और पेन आप हमेशा पर्पस में बदल दो। अगर कोई दर्द है ना तो उसका पर्पस बना लो लाइफ में कि भाई अगर I am going through this तो और कोई आ, ये चीज़ से नहीं गुजरे, उसके लिए मैं लोगों को हेल्प करूं। और इतना लोगों को हेल्प करना शुरू कर दो कि आपके पास टाइम ही नहीं हो आपके दर्द से कम्युनिकेट करने का या बैठ के दुखी होने का। सुबह से लेकर रात तक बहुत सारी चीज़ें हैं करने के लिए।
खुद अकेले स्टारबक्स में जाके कॉफ़ी पीने में भी उतना ही मज़ा आता है। हस्बैंड के साथ या वाइफ के साथ इतनी बहस करना कि आप मेरे साथ यहाँ नहीं चल रहे हो, वहाँ नहीं चल रहे हो, ये नहीं कर रहे हो, वो नहीं कर रहे हो, और हम एक रिश्ते पे कितना बोझ डालते हैं।
Right
So my gym partner is someone else. One of my very good childhood friend is my gym partner. My coffee partner is my cousin sister, क्योंकि उसको कॉफ़ी पीनी बहुत अच्छी लगती है। Bollywood movie partner is my बुआ, क्योंकि उसको बॉलीवुड मूवीज़ बहुत पसंद है। तो हर चीज़ के लिए एक अलग पार्टनर है, क्योंकि मुझे वो चीज़ हंड्रेड परसेंट एंजॉय करनी है। अगर मेरे हस्बैंड को कुछ पसंद नहीं है, फॉर एग्जाम्पल वॉकिंग पसंद नहीं है, जिमिंग पसंद नहीं है, या कॉफ़ी पीना पसंद नहीं है, या शांति से बैठना पसंद नहीं है, तो वो चीज़ के लिए अगर मैं उसे फोर्स करूं कि ये you have to do with me, then I will be in pain.
Right
So एक रिश्ते पे कितना बोझ डालोगे?
मतलब आपने बेटर तरीके से वो उसको समझ लिया है और उसको आ, किसी को फोर्सफुली रिलेशन रखने की बजाय हम अकेले या हम अपने तरीके से कैसे खुश रहे, वो पार्ट चूज कर लिया।
करेक्ट। जिसको जो पसंद है उस वैसा पार्टनर ढूंढ लो।
राइट, ग्रेट,
जिसको जिम करना पसंद है वो जिम पार्टनर ढूंढ लो। अगर आपको शॉपिंग पसंद है तो शॉपिंग पार्टनर ढूंढ लो। अगर मैं मैं मेरे भाई को ड्रैग करूं कि चलो मेरे साथ शॉपिंग के लिए, वो एक बार आ भी जाए, लेकिन मुझे अगर पांच ड्रेसेस ट्राई करनी है और अगर वो बोले कि अरे यार यू आर इरिटेटिंग मी, क्या है जल्दी शॉपिंग करो ना, ऐसा सब क्यों, उससे अच्छा मैं मेरी बहन के साथ जाऊं कि मैं पांच ट्राई करूं तो वो और पांच लेके आए कि ये भी ट्राई कर।
ग्रेट, राइट, जिसको पसंद है, वेरी गुड, राइट
तो वैसे रिश्तों को ढूंढो अपने ज़िंदगी में जिसे आप जिस जिसको आप बहुत ज़्यादा पसंद हो। You know, आपके डैड को आपके साथ टाइम स्पेंड करना है, आपके दादी को आपके साथ टाइम स्पेंड करना है, आपकी मौसी को आपके साथ टाइम स्पेंड करना है, तो मौसी को लेके जाओ ना कॉफ़ी के लिए। क्यों एक ही रिश्ते के पीछे पड़े हो कि मेरा बॉयफ्रेंड ही आना चाहिए, मेरी वाइफ ही आनी चाहिए कॉफ़ी के लिए? मासी को बहुत पसंद है आपके साथ टाइम स्पेंड करना, तो मासी को लेके जाओ तो कॉफ़ी पीने में मज़ा बहुत आएगा, फिर दुख का कारण ही नहीं है।
right, true. Off the track, passion कितना इंपॉर्टेंट है लाइफ में?
पैशन तो लाइफ में ज़िंदा रखता है लोगों को। You know, एक सुबह को उठने में एक मज़ा आता है, तो पैशन बहुत ही ज़रूरी है। सबको अपना पैशन ढूंढना चाहिए। एक्सपेक्टेशंस, अटैचमेंट को साइड में रख के अगर पैशन के लिए जीना शुरू कर दिया तो इंसान एक खुद ही एक एनर्जी बन जाएगा, एक पॉजिटिव बॉल ऑफ एनर्जी जो जहाँ पे जाए सबको पॉजिटिविटी, हैप्पीनेस देता रहे। तो पैशन के लिए जीना, पैशन पे फोकस करना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट।
बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम्स आती है कि हम अपना पैशन फाइंड आउट कैसे करें, कि मुझे डांस करना भी अच्छा लगता है, मुझे तो गाना भी अच्छा लगता है, मुझे ड्राइंग करना भी अच्छा लगता है, मुझे स्पीच देना भी अच्छा लगता है, तो मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं मेरा पैशन फाइंड आउट कैसे करूं। तो सबसे पहले पैशन, पैशन को फाइंड आउट कैसे करें और वो पैशन पे वर्क कैसे करें?
सो पैशन को फाइंड ऐसे करना है कि पहले दस चीज़ें करके देखनी है, जो नहीं अच्छा लग रहा है वो क्विट कर दो, जो अच्छा लग रहा है वो थोड़ा ज़्यादा करो। प्लस पैशन और पर्पस को ज्वाइन कर लो। लाइफ में पर्पस होना ज़रूरी है। Purpose is beyond goals.
गोल्स जो है कि अच्छा मुझे BMW चाहिए या मुझे चार प्रॉपर्टीज़ चाहिए या मुझे वर्ल्ड टूर करनी है, ये सब गोल्स है। Purpose is I am living for this. You have to live for something, not necessary it can be the best mother also. Your purpose is कि आप दुनिया की सबसे अच्छी माँ बनो, या मेरा पर्पस जो है मैं कैंसर पेशेंट को खुश रखूँ, जितनी भी ज़िंदगी उनके पास है वो लोग हैप्पी रहे, प्लस मेरे आसपास जितने भी लोग आए वो सारे लोगों को मैं समझाऊं कि सुकून की कीमत क्या है, खुशी क्या है, और वो मैं उनको एटलीस्ट you know वो लेवल पे लेके जाऊं कि वो मेरे से अलग होने के बाद टोटली इंडिपेंडेंट हो जाए। क्योंकि मैंने इट्स नॉट कि मैं counselor सिर्फ एजुकेशन से, साइकोलॉजी बैकग्राउंड से हूँ इसीलिए हूँ, लेकिन मैंने सच में बहुत सारी चीज़ें देखी और ब्यूटीफुली हैंडल की है, तो मुझे एग्जैक्टली पता है कि कैसे बेस्ट हो सकता है, कैसे वो इंसान हंड्रेड परसेंट चेंज हो सकता है। सो, मेरा पैशन है लोगों को खुश करना, मेरा पर्पस है लोगों को खुश देखना। पैशन और पर्पस जब भी एक साथ हो जाते हैं तभी nothing can break you, nothing can break you.
आ, पैसा और सुकून, इसका कोई रिलेशन है?
पैसा और सुकून का कोई रिलेशन नहीं है, कहीं ना कहीं बेस लेवल पे है।
लेकिन लोग ये बोलते हैं कि जिनके पास पैसा है वही ऐसा बोलते हैं कि भाई पैसे और सुकून का कोई रिलेशन नहीं है।
करेक्ट।
तो बोलते हैं हमारे पास पैसा आ जाए फिर हम भले ये बोल लेंगे। तो जिनके पास पैसा नहीं है तो उनको ये कैसे एक्सप्लेन करें कि पैसे और सुकून इसका कोई रिलेशन नहीं है?
देखो, बेसिक लेवल पे पैसा ज़रूरी है, क्योंकि अगर हमारे पास रहने के लिए घर नहीं है, खाना नहीं है या शांति से जीने के लिए, तो फिर ऑब्वियसली बहुत तकलीफ होगी, क्योंकि पैसे कमाने के लिए पूरी दुनिया अशांत है।
राइट।
लेकिन मैंने ऐसे इंसान को भी देखा है जो सुबह को उठ के टीवी देख के बस सो जाता है, वीडियो गेम्स खेल के, एंड आई वाज सरप्राइज्ड कि भाई ऐसे कोई कैसे जीता है। तो वो एक बच्चा था, आ, मेरे पास पेरेंट्स लेके आए थे काउंसलिंग के लिए। उसने मुझे बोला मैम आप इतना पैसा कमा के ये सारी चीज़ें करके बाद में क्या करोगे? आई रिलैक्स। आप वेकेशन पे क्या करता है? आई रिलैक्स, गो ट्रैवल, बस मैं अभी से कर रहा हूँ। <laughs>
<laughs> अल्टीमेट सॉल्यूशन जो आप पैसा कमा के करने वाले हो, मैं आज कर रहा हूँ तो फिर मैं पैसा क्यों कमाऊँ?
मैं आज कर रहा हूँ। करेक्ट। लेकिन उसके लिए भी पेरेंट्स के पास पैसे होना चाहिए, वरना यस बेसिक लेवल पे पैसे और सुकून का थोड़ा बहुत रिलेशन है। मनी इज एनर्जी, लेकिन money earning money is not difficult. अगर हम मनी एनर्जी को एक्सेप्ट करें, राइट तरीके से पैसे को अपने अपने लाइफ में इनवाइट करें, राइट तरीके से मेहनत करें, तो सुकून और शांति से बहुत अच्छी तरह से जी सकते हैं। लेकिन मैंने ये भी देखा है कि जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा है उनको जीना ही नहीं आता है, वो लोग शांति से दो पल भी नहीं बैठ सकते हैं। तो उसका पॉजिटिव रिलेशन भी है और नेगेटिव रिलेशन भी है।
How you see and how you ex and how ex Right.
How you see and how you deal with it. लेकिन बहुत पैसा होने के बाद भी शांति होनी ज़रूरी है। मैंने देखा है one of my relative only 200 crore होने के बाद भी यूरोप नहीं गए, क्योंकि अभी बहुत काम बाकी है, और वो दुनिया से चले गए।
<laughs> वो एक्चुअली उनको यूरोप नहीं जाना था और कहीं पे जाना था।
एग्जैक्टली सो लोगों को बैलेंस करना बहुत ज़रूरी है और जो चीज़ है उसको पहले जी लो, एंजॉय कर लो, enjoy the moment, because कल हो ना हो और इतने सारे गाने हैं, you know, मैंने देखा है कल हो ना हो एक सॉन्ग इतना ब्यूटीफुल गाना है, उसका हर एक वर्ड सुनना ज़रूरी है।
Right enjoy the moment actually
लेकिन लोग क्या सोचते हैं ये गाना सुनने के बाद, अरे singer was very good.
<laughs>
Lyrics सुनो, मतलब सुनो।
but उसके एक एक शब्द दिल को टच करते हैं। It's very nice movie is also and song
yes, बच्चे सुसाइड कर रहे हैं, अच्छे मार्क्स नहीं आए पेरेंट्स के डर से। पेरेंट्स, पेरेंट्स की हालत ख़राब है कि बच्चे को अच्छे मार्क्स नहीं आए। क्या मार्क्स इतने इंपॉर्टेंट थे? मतलब अगर मेरे दादा के दादा के दादा या मेरे दादा ही फिफ्थ में फेल हुए, नाइन्थ में फेल हुए, तो क्या उनका जनरेशन आगे नहीं बढ़ा? क्या वो सक्सेसफुल नहीं हुए? क्या वो फिल्थी रिच नहीं हुए? यानी कि हम अगर कोई चीज़ को लेके चिपक जाएंगे कि ये चीज़ ठीक होनी ही चाहिए, तो फिर आपकी मानसिक परिस्थिति कभी ठीक नहीं होगी।
right so end of this मुझे दो चीज़ें चाहिए। सबसे पहले एक पेरेंट्स के लिए आप क्या सजेशंस देना चाहोगे जो आज से ही इम्प्लीमेंट करें, और बच्चों के लिए आप क्या सजेशंस देना चाहोगे?
पेरेंट्स के लिए मैं हमेशा, अ, ये सजेशन देती हूँ that be a good listener. मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि फ्रेंड बनो, फ्रेंड्स उनके पास बहुत है। फ्रेंड्स पे क्या है पता है, फ्रेंड्स पे हम अपना बोझ भी डाल देते हैं। मैंने देखा है पेरेंट्स को कि वो अपने प्रॉब्लम्स बच्चों के साथ शेयर करते हैं कि मेरे को ये तकलीफ़ है, मेरे को तेरे डैड से ये तकलीफ़ है, मेरे को तेरी मम्मी से ये तकलीफ़ है, मेरी पूरी लाइफ में ये तकलीफ़ है, मेरे फ्रेंड्स ने ऐसे किया, उसका कर्जा, इसका कर्जा, इसके प्रॉब्लम, उसके प्रॉब्लम भी। वो नन्ही सी जान में ऐसी कोई स्ट्रेंथ नहीं है कि वो हमारे प्रॉब्लम्स को डील कर सके।
कि वो ये सब ले
सो, कभी भी बच्चों को अपने प्रॉब्लम्स मत बताओ, लेकिन बच्चों को हमेशा एनकरेज करो, इंस्पायर करो। और सबसे बड़ी सीख ये कि आप अपने बच्चे को वैसे ही प्यार करो जैसे आपने पहले छः महीने में प्यार किया था, जब भी आपको कोई एक्सपेक्टेशंस ही नहीं थी, जब भी आप सिर्फ हंसते थे, जब भी आप सिर्फ तारीफ करते थे, जब भी आप सिर्फ अपने बच्चे को एडमायर करते थे, जब भी आप सिर्फ अपने बच्चे को हग करते थे, जब भी अपनी गोदी में सुलाते थे।
आज हाँ। एक्चुअली अभी भी माता पिता ऐसा कहते हैं कि हमें बच्चों को कोई एक्सपेक्ट बच्चों से कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है, बट फैक्ट ये है कि इनडायरेक्टली बहुत सारे एक्सपेक्टेशन लेके चल रहे हो।
यस, पर एक्सपेक्टेशंस नहीं होने के साथ संस्कार देना भी ज़रूरी है। यानी कि ऐसा नहीं है कि बच्चों को हम कुछ सिखाए नहीं, बच्चे अगर गलती करें तो हम डांटे नहीं, वो सब करना ज़रूरी है। लेकिन सबसे ज़्यादा डिपॉजिट लॉट ऑफ लव। आप अपने अकाउंट में पचास लाख डिपॉजिट करो, उसके बाद पाँच लाख विड्रॉ करो तो सेंसिबल है।
राइट
लेकिन अगर आप पचास लाख क्रेडिट कार्ड पे ले लो तो वो सेंसिबल नहीं है।
वैसे ही बच्चों को इतना सारा डांटना सेंसिबल नहीं है। बहुत सारा प्यार दो। मेरी मम्मी ने मुझे इतना प्यार दिया, इतना प्यार दिया, मैं जब भी पढ़ाई नहीं करती थी तो मुझे स्केल से मारती भी थी, तो भी अच्छा लगता था।
तो भी अच्छा लगता था कि क्योंकि प्यार इतना ज़्यादा दे दिया था।
यस, तो मुझे आज भी वो याद है कि मम्मी मुझे मारती थी ऐसे, मुझे डर लगता था, मुझे पनिशमेंट, लेकिन वो जब मैं याद भी करती हूँ तो बहुत हंस के मुस्कुरा के याद करती हूँ, क्योंकि वो तकलीफ पुट डाउन करना इतना ज़्यादा नहीं था जितना प्यार ज़्यादा था। तो अप्रिसिएशन हंड्रेड परसेंट करो, उसके बाद आप फॉल्ट फाइंड करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और सैंडविच टेक्निक यूज़ करो। सैंडविच टेक्निक यानी कि तारीफ करना, जैसे कि यू लुक सो ब्यूटिफुल, लेकिन अगर आपने पाँच किलो कम कर दिया then you will be the hottest.
अच्छा, इस तरीके से कर लो तारीफ, ओके राइट, ताकि उनको अच्छा भी लगे और चीज़ें भी इंप्रूव हो जाए।
अच्छा भी लगे और चीज़ें भी इम्प्रूव हो जाए, चीज़ें भी इम्प्रूव हो जाए।
राइट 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 right, true,
और बच्चे को एक्सपेक्टेशन से लोड मत करो, मतलब वो ठीक होगा तो आपका मूड अच्छा होगा, उसका कंसंट्रेशन बेटर होगा तो आप ठीक हो जाओगे, उसके हैंडराइटिंग ठीक हो जाए, मतलब उस पर इतना लोड डाला, आपका हस्बैंड भी आपका लोड नहीं ले पा रहा है, आपकी वाइफ भी आपका एक्सपेक्टेशन का लोड नहीं ले पा रही है, आपके पेरेंट्स भी आपके एक्सपेक्टेशन का लोड नहीं ले पा रहे हैं।
वैसा मत करो आप। हम्म, तो बच्चे कैसे लेंगे,
तो इतनी छोटी सी जान कैसे लेगी?
कैसे लेंगे?
और वो थक जाते हैं बच्चे आके, लिटरली थक जाते हैं। जब भी मेरे पास आते हैं, जब भी मैं उनके वर्कशॉप्स लेती हूँ तो बोलते हैं मैम पेरेंटिंग का भी लो ना, उनको भी चेंज करो ना। <laughs> Yes,
Actually needed, I think so. आपके पास या किसी के पास भी अगर बच्चों के सबसे ज़्यादा काउंसलिंग आते हैं ना, तो उसके, उसका सबसे बड़ा रीज़न पेरेंट्स ही होते हैं, उसके कारण ही होते हैं, क्योंकि पेरेंट्स को अपने आप के अंदर बहुत सारा बदलाव करना नहीं है और उनको ये फील होता है कि नहीं मेरा बच-, बच्चा मेरी सुन ही नहीं रहा है,
hundred percent, hundred percent, एब्सोल्युटली. सुनेगा तभी जब भी पहले हम सुनेंगे, शांति से समझाएंगे। और एक ही सेंटेंस है कि पढ़ाई करनी चाहिए, लेकिन वो सेंटेंस उनको बीस साल तक समझ में नहीं आता।
नहीं आता, क्योंकि कहने का तरीका में भी शायद सही नहीं रहेगा।
कहने का तरीका सही नहीं है।
हम्म।
कहने का तरीका एक स्टोरी फॉर्म में हो, शांति से दो घंटे में हो, कॉन्वर्जेशन हो, डिस्कशन हो, लॉट ऑफ लिसनिंग हो, तभी वो उसके जहन में बात उतर जाएगी। तो शांति से कोई भी बात अगर समझाई जाए डिस्कशन फॉर्म में, अथॉरिटी उसको दे के कि आप ही मुझे बताओ कि ऐसे ऐसे सिचुएशन में क्या करना चाहिए, उसको कैसे डील करना चाहिए था, राहुल का एग्जाम्पल दे के कैसे राहुल को डील करना चाहिए। तो एक साइकोलॉजी टर्म्स में उसके सबकॉन्शियस माइंड में वो डिटेल में मन में उतर जाए।
So, uh, this was a beautiful session, uh, बहुत अच्छा सेशन था आज का। फाइनली आप ऑडियंस को क्या मैसेज देना चाहोगे?
ओके, सो expectations कम रखो, अटैचमेंट से बाहर निकल के कमिटमेंट में ज़्यादा रहो, right? Be in the moment, हमेशा एन्जॉय दिस मोमेंट जो भी आपके हाथ में है।
प्लस एक रिश्ते पे बहुत सारा बोझ मत डालो। दस लोगों को रखो, दस अलग अलग लोगों को अलग अलग हॉबीज़ के लिए साथ में रखो। एन्जॉय द डे जब भी घर पे जाओ हंसते हुए जाओ, खुद खुश रहो ताकि दस लोग और खुश रह सके।
Right.
Be very positive, vibrative and energetic, plus have a wonderful future creation. So I want to ask one question to you. आपकी ड्रीम प्लेस कौन सी है जहाँ पे आपको ट्रैवल करना है?
मॉरिशस।
मॉरिशियस। और एक इंसान का नाम लो जिसके साथ आपको बहुत ही मज़ा आता हो, जिसके साथ आपको ऐसे बहुत सुकून, शांति और हैप्पीनेस महसूस हो।
एक तो नहीं, I think so my wife, my kids and my mom.
Okay, so कल अगर आप मॉरिशियस जा रहे हो आपके पूरे फैमिली के साथ, आज ऑफिस में स्ट्रेस चल रहा है, लेकिन कल आप मॉरिशियस जाने वाले हो,
मॉरिशस जाने वालों तो मेरे दिमाग में तो मॉरिशस के जो पल है वो घूम रहे हैं।
Excited, right?
yes.
Okay, now you are in Mauritius for ten days और दस दिन के बाद आप मॉरिशियस की बेस्ट जगह पे बैठे हो, बहुत ही अमेजिंग प्लेस, अमेजिंग एम्बियंस, और वो ड्रीम प्लेस पे आप ड्रीम लोगों के साथ आप वहाँ पे बैठे हो। कल ऑफिस में वापस जाना है, लास्ट डे है, बैग पैक करनी है, एक घंटे में निकलना है, आपका मूड कैसा होगा?
थोड़ा अभी यहाँ पर इतना सब एंजॉय किया तो ऑफिस जाना थोड़ा कंटाला जैसा लगेगा and it will give me like little bit upset.
Upset, right? यानी कि हम लोग बेस्ट जगह पे बेस्ट लोगों के साथ बैठे हैं, फिर भी हम दुखी हैं, यानी कि परिस्थिति बहुत अच्छी है लेकिन मनोस्थिति अच्छी नहीं है।
हम्म हम्म अच्छी नहीं है, राइट।
और अभी ऑफिस में बैठे हैं, स्ट्रेस है आजू बाजू, परिस्थिति बहुत खराब है लेकिन मनोस्थिति बहुत अच्छी है क्योंकि कल और मॉरिशियस में भी कल वापस जाना है, इसलिए मैं दुखी हूँ।
लेकिन मनोस्थिति अच्छी है, जाना है, राइट राइट
मॉरिशियस में बैठ के फेवरेट इंसान के साथ भी दुखी हूँ, ऑफिस में बैठ के सोच के भी बहुत खुश हूँ, यानी कि अपनी सोच से हम खुश हो सकते हैं।
राइट,
परिस्थिति कितनी भी खराब है, मुझे पता है कि बहुत सारे लोगों की परिस्थिति हकीकत में बहुत ज़्यादा खराब है, लेकिन अगर वो फ्यूचर के बारे में अच्छा सोचे
यस, तो सब कुछ अच्छा हो सकता है।
तो ऑटोमेटिकली अभी भी खुश रहेंगे, खराब परिस्थिति में भी खुश रहेंगे।
राइट
मुझे हमेशा लोग पूछते कि इतने सारे प्रॉब्लम है, डैड भी पूछते कि इतने सारे स्ट्रेस में हमेशा खुश कैसे रहते हो। वो रीज़न यही है, I am always excited because I create my future very beautiful. अभी जैसे मैं आपके साथ अभी बैठी हूँ तो सुबह से I was excited that I am going to be with you.
Right.
इसके बाद आई एम एक्साइटेड दैट मैं मेरी बुआ को स्टारबक्स में मिल रही हूँ। उसके बाद आई एम एक्साइटेड दैट मैं हमस बना रही हूँ रात को घर पे जाके सबके लिए, तो आई एम एक्साइटेड कि सबको कितना अच्छा लगेगा। So I keep creating the excitements. मैं अभी तीन महीना लंदन रह के आई हूँ, लंदन और फोर्टीन कंट्रीज आई ट्रैवल्ड अलोन। वापस आते वक्त मैंने ये सोचा कि I have to create excitement, इससे भी बड़ी एक्साइटमेंट, ताकि मुझे थोड़ा भी ऐसे नहीं हो कि shit I am going back.
राइट
तो उसके लिए मैंने बहुत सारे प्लान्स बना लिए मेरे दूसरे कजिन्स के साथ, तीन मूवी बुक कर लिया नेक्स्ट डे कि मैं फ्लाइट से जाके सीधा ये कर रही हूँ, यहाँ पे खाना खा रही जा खाने जा रही हूँ, नेक्स्ट डे मैं तीन मूवी देखने जा रही हूँ। तो continuously excitement creation is important.
मतलब हॉलीडेज भी एक्साइटमेंट था और हॉलीडेज के बाद भी एक्साइटमेंट है और पहले भी एक्साइटमेंट था।
Absolutely.
That is only the way कि जब आप लाइफ को एंजॉय कर सकते हो।
हाँ, क्योंकि अगर आप एक्साइटमेंट क्रिएट नहीं करोगे, जैसे होता है ना जानबूझ के अच्छी चीज़ें नहीं करोगे तो अनजाने में बुरी चीज़ें हो जाएगी। तो दुख तो दस्तक दे के नहीं आने वाला है, ऐसे ही दरवाज़ा खुला है और आ जाता है।
फट करके आने वाला, right.
इसीलिए आपको खुशी अपने आप क्रिएट करनी पड़ेगी डेली बेसिस पे, और वो भी एक इंसान के भरोसे नहीं।
Very true.
<laughs> Yes,
It was very nice and healthy conversation with you. Thank you so much Manisha.
thank you.